नमस्कार, आप देख रहे हैं NewZ World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। बहुत स्वागत है आपका GoodMorningIndia की खबरों में। अमेरिकी संसद भवन के बाहर लगे बैरिकेड में शुक्रवार दोपहर एक कार के टकराने से दो पुलिस अधिकारी घायल हो गए, जिनमें से एक की मौत हो गई है। वहीं पुलिस द्वारा चलाई गई गोली से कार चालक भी घायल हो गया। बाद में चाकू से हमला करने के संदिग्ध चालक की भी अस्पताल में मौत हो गई। कैपिटोल पुलिस के कार्यकारी प्रमुख वाई पिटमैन ने कहा है कि घायल अधिकारी में से एक की हालत गंभीर थी, जिन्होंने बाद में अस्पताल में दम तोड़ दिया। इस घटना में कार चालक की भी अस्पताल में मौत हो गई है। इस बीच अधिकारियों ने इस घटना को आतंकवादी हमले से संबंधित होने से इनकार किया है। साथ ही उन्होंने इस घटना और 6 जनवरी को हुई दंगों के बीच तत्काल किसी संबंध से भी इनकार कर दिया। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने घटना पर दुख जताया, साथ ही पुलिसकर्मी की मृत्यु पर शोक जताते हुए व्हाइट हाउस के ध्वज को आधा झुकाने का आदेश जारी किया है। वहीं अमेरिकी उपराष्ट्रपति कमला हैरिस ने भी कैपिटोल पुलिस के प्रति आभार व्यक्त किया और अधिकारी विलियम इवांस के निधन पर शोक व्यक्त किया है। हैरिस ने कहा, मैं कैपिटोल पुलिस, नेशनल गार्ड और उन सभी की आभारी हूं जिन्होंने हमले का तेजी से जवाब दिया। हमें उन साहसी पुरुषों और महिलाओं पर गर्व है जो कैपिटोल की रक्षा करते हैं, खासकर इस चुनौतीपूर्ण समय के दौरान। आपको बता दें कि 6 जनवरी को अमेरिकी कैपिटोल में घुसी भीड़ द्वारा मचाए गए उत्पात की यादें ताज़ा कर दी गई, जब राष्ट्रपति पद पर जो बाइडेन की जीत के संबंध में अमेरिकी संसद सदस्य मतदान कर रहे थे। कैपिटोल में 6 जनवरी को हुई हिंसा के दौरान कैपिटोल पुलिस अधिकारी ब्रायन सिकनिक समेत 5 लोगों की मौत हुई थी। कहां एक वक्त देश में कोरोना के 10 से 12 हजार केस आने लगे थे और कहां फिर से 80 हजार के पार आंकड़ा पहुंच रहा है और बीमारी का आडंबर इतना है कि लगातार ये बढ़ता जा रहा है। तो ऐसे में फिर से सुगबुगाहट तेज हो गई है कि क्या देश में फिर से लॉकडाउन लग सकता है। कोरोना के बढ़ते मामलों पर दिल्ली के मुख्यमंत्री ने शुक्रवार को एक आपात बैठक की। इस बैठक के बाद केजरीवाल ने साफ कर दिया है कि दिल्ली सरकार का लॉकडाउन लगाने का कोई विचार नहीं है। अगर भविष्य में जरूरत पड़ती है तो लोगों से बातचीत करके ही निर्णय लिया जाएगा। उन्होंने कहा कि दिल्ली ने सबसे ज्यादा मुश्किल कोरोना की स्थिति में एनकाउंटर किया है। देश के लिए कोरोना की दूसरी लहर हो सकती है, लेकिन दिल्ली के लिए चौथी वेब है। वहीं महाराष्ट्र के पुणे में आंशिक लॉकडाउन लगा दिया गया है। एक सप्ताह के लिए शाम 6 बजे से सुबह 6 बजे तक कर्फ्यू लगाया गया है। हर तरह के मॉल और सिनेमा हॉल, रेस्टोरेंट, खाने की दुकानें आदि बंद रहेंगी। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कक्षा 8 तक के सभी सरकारी और निजी स्कूलों को 11 अप्रैल तक बंद रखने के निर्देश दिए हैं। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने शुक्रवार को अपनी सरकारी आवास पर टीम 11 के साथ कोरोना वायरस संक्रमण को लेकर उच्च स्तरीय बैठक की है। वहीं कैबिनेट सचिव राजीव गौबा ने कोरोना की स्थिति पर शुक्रवार को सभी राज्यों के मुख्य सचिवों के साथ महत्वपूर्ण बैठक की। इस दौरान विशेष रूप से उन 11 राज्यों के हालातों पर चर्चा की गई जहां स्थिति चिंताजनक बताई जा रही है। इन राज्यों में महाराष्ट्र, पंजाब, दिल्ली, कर्नाटक, छत्तीसगढ़, केरल, गुजरात, मध्य प्रदेश, हरियाणा, तमिलनाडु और चंडीगढ़ शामिल है। महाराष्ट्र की हालत पर विशेष रूप से चिंता जताई जा रही है।
कृषि कानूनों के विरोध में देश के कई हिस्सों का दौरा कर रहे किसान नेता राकेश टिकैत के काफिले पर हमला किया गया। टिकैत ने इसके लिए बीजेपी पर आरोप लगाया। उन्होंने कहा कि बीजेपी के गुंडों द्वारा उन पर जानलेवा हमला किया गया है। राकेश टिकैत ने हमले के बारे में Twitter पर वीडियो पोस्ट करते हुए कहा कि राजस्थान के अलवर जिले के ततारपुर चौराहा बांसुर रोड पर भाजपा के गुंडों द्वारा जानलेवा हमला किया गया। लोकतंत्र के हथियार की तस्वीरें हैं ये। राजस्थान के अलवर जिले के ततारपुर चौराहा बंसूर रोड पर भाजपा के गुंडों द्वारा जानलेवा हमला किया गया है, जो कि लोकतंत्र की पूरी तरह से हत्या है। लगातार ये ट्वीट जो है वो रिट्वीट किए जा रहे हैं। अलवर में राकेश टिकैत पर हुए हमले की घटना के बाद दिल्ली बॉर्डर पर प्रदर्शन कर रहे किसान बेहद गुस्से में हैं। हमले के विरोध में गाजियाबाद के गाजीपुर बॉर्डर पर किसानों ने दिल्ली से आने वाले रास्ते को फिर जाम कर दिया। हालांकि पुलिस ने मार्ग को खाली करा दिया है, जिसके बाद यहां पर आवागमन सामान्य हो गया है। इस बीच पुलिस ने कहा कि हमले के मामले में चार लोगों को पकड़ा गया है, मामले की जांच की जा रही है। इससे पहले राकेश टिकैत ने ट्वीट कर कहा कि भारतीय किसान यूनियन हरियाणा के युवा प्रदेश अध्यक्ष रवि आजाद की गिरफ्तारी बर्दाश्त नहीं करेगी। रवि आजाद को रिहा कर सरकार नहीं तो आंदोलन झेलने के लिए तैयार रहे। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने टिकैत के काफिले पर हुए हमले की निंदा करते हुए कहा है कि अलवर में भारतीय किसान यूनियन के नेता राकेश टिकैत के काफिले पर बीजेपी के लोगों द्वारा हमला निंदनीय है। दोषियों के विरुद्ध कार्रवाई की जाएगी। बीजेपी किसान आंदोलन की शुरुआत से ही किसानों के हक में संघर्ष करने वालों के प्रति अनर्गल बयानबाजी, अलोकतांत्रिक बर्ताव कर रही है, जो कि बेहद शर्मनाक है। GoodMorningIndia की खबरों में इतना ही। आप बने रहिए NewZ World India के साथ।